गुड मॉर्निंग स्टुडेंट्स आज मैं कलास थी का रोमन नम्रल के बारे में कुछ पताने जा रहा हूं आप ध्यान दिजिएगा देखिए रोमन नम्रल में देरा सेवन बेसिक सिंबल्स तो राइट एनी रोमन नम्रल अब कोई भी रोमन नम्रल लिखना है तो साथ गो सिंबल का यूँज होता है जैसे की इसमें क्या क्या होता है कि इसको पलए आप लोग समझते कि रोमन ह्ंको एक्स लिखते हैं अन्डर को से लिखते हैं और 1000 को M लिखते हैं तो in the Roman system there is no symbol for zero अब एक चीज़ और ध्यान रखिए का Roman system में zero का use नहीं होता है अब हम लोग आज जो है first three symbols I, V और X इसी के बारे में हम लोग discuss करेंगे discuss the first three symbols I, V and X ठीक है? तो देखिए first rule first में repetition of a Roman numbers means means addition means कोई भी Roman number को आप बार बार repeat कर रहे हैं तो इसका मतलब क्या हो रहा है? कि वो उसका add हो रहा है means जोड हो रहा है जैसे देखिए repeat हो दो बार तो मतलब क्या हो है? 1 plus 1, 2 हो गया फिर देखिए I, I, I means यह तीन बार repeat हो आओ तो 1 plus 1 plus 1 is called to 3 इसको 3 पढ़ेंगे इसको 2 पढ़ेंगे इस एक्स एक्स 10 plus 10 is called to 20 उसी तरह एक्स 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 बतलब 10 plus 10 plus 10 is called to 30 इसको 30 पढ़ेंगे और एक चेवा धियान रखे वो कभी भी repeat नहीं होता है No numbers can be repeated more than 3 times एक चीज और ध्यान दखिएगा मैंने इसमें Roman number में कोई भी number जो है तीन बार से ज़्यादा repeat नहीं हो इसमाले कि हमको लिखना है 3 तो अपने 3 यहां लिखा I, I, I अगर हमको 4 लिखना है तो 4 लिखना है तो उसको I, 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 I हम यूज नहीं कर सकते हैं मैं इसके बारे में आगे आगे आपको बता रहा हूँ ज़्यान देजिए Rule 2 में A smaller number written to the right of a larger number is always added to the larger number Miss smaller number जो है अगर हम larger number के right Miss दाहिने तरफ लिखते हैं इसका मतलब क्या होगा कि उसको हम आड करें जासे आगे यह количество यह bigger larger number वे का बाद यह क्या लिखे है I थो यह हो गया smaller number हो गया मतलब क्या हए कि इसको हम add कि है five में one एड किये więc to six है, तो six है जो six पढ़ेंगे जिसने देहा कि यह larger number हो गया एक्स recognize ब्रीटें टूट दा लेफ्ट ऑफ लाजर नंबर इस अल्वेस सब्टेक्टेट फूं दाल जरूम निसमतलब यह वा कि अगर लाजर नंबर के लिफ्ट मीस् बाएं तरफ अगर श्मॉलर नंबर लिखते हैं इसका मतलब क्या हुआ ये शब्टेक्ट हुआ तो फूर ये क्या हो गया फूर पढ़ेंगे ऐसिक लार्जर मोगा इसके लिफ्ट तरफ क्या हो गया आई टेन में वान कटाएं तो क्या हो गया ये ये आपको फूर नाइम इस अफसारे को रोमर नमरल में लिखना है तो जैसे एग्जामपल 6 तो 6 को क्या लिखेंगे भी आई यह हो गया 6 और एक ची और ध्यान देने से 1,2,10 आप लोग 10 के बाद 11 आएगा तो क्या करेंगे उसमें फिर हम X में आई जोडएंगे तो वह क्या हो जागा 11 यहां देखे 28 28 में क्या हो इसका होगा टेन पलस टेन 20 होता है इकस एकस ट्वंटी और उसके घी आई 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 यह हो गया 28 एकस एकस भी आई आई इसको अब अब आप बना लिएगा अब इसको हिंदू अब आपको प्लेस होलर्स बताना है कौन बड़ा है कौन चोटा है कौन इक्वल है अब इसको ध्यान रखना है जैसे यह 24 इसको पढ़ेंगे मतलब 20 या अभी है मतलब 26 तो यह मेरा बड़ा हो गया तो हम इसको ऐसे करें ठीक है वीचे फ्लोइंग और मिनिलेस इसमें बताना कि कौन और्थ हीन है जो और्थ हीन है उसको हम इसमें हम टिक मार देंगे ठीक है इसको रोमा नंबर में एंसर देना है जैसे मतलब देखे एक एक साय हम ओई एक साय मतलब क्या होता है इलेवन कितना हो गया 22 को रुंटी ठीक है तो यहां तक आप लोग कम्पलीट कीजी अिएगा उसके बाद यह जो table आपको chart दिया हुआ है Hindu Arabic number from 1 to 39 में Roman numbers जैसे देखिए Hindu Arabic numbers यह है यह Roman numbers दिया है तो 1 मतलब I 2 मतलब II उसी तरह आपको यहां 39 तक दिया है तो इसको आप लोग याद कीजिएगा जब इसको याद कर लिजिएगा उसके बाद ही यह आपको बना सकते हैं इसे ठीक है तो आज यहीं तर that's all thank you